हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आई होप हमारे चैनल को आप लोगों ने सब्सक्राइब कर लिया होगा अब तक, और प्रीवियस जितने भी हमारे वीडियोस अभी तक डले हैं वो आपने देखे होंगे, जिसमें हमने रियल नंबर्स का चैप्टर ऑलमोस्ट पूरा कवर कर लिया है। प्रॉब्लम्स वगैरह भी हमने काफ़ी उसमें ऑलरेडी NCERT की सॉल्व कर ली हैं। तो आज जो ये लास्ट वीडियो है रियल नंबर्स की, इसमें हम थोड़ा सा एक ओवरव्यू ले रहे हैं इस चैप्टर का, थोड़े एक्स्ट्रा क्वेश्चन, थोड़े अलग तरीके के क्वेश्चन जो हैं तो कंसेप्ट वाइज हमारी NCERT से रिलेटेड, लेकिन फिर भी थोड़े से डिफरेंट है। तो देखिए आज देखते हैं हम इसमें क्या-क्या करने वाले हैं। तो आगे बढ़ते हैं पहली प्रॉब्लम की तरफ। हाँ जी, तो सबसे पहली जो हमारी प्रॉब्लम है that is related to again HCF. Okay, तो ये कुछ अलग तरीके का क्वेश्चन है। He is not asking directly to you know find out HCF, but यहाँ पे इसने कुछ कंडीशन दे दी है हमें साथ साथ। देखते हैं क्या कहता है ये। Find the largest positive integer that will divide 398, 436 and 542, leaving remainders 7, 11 and 15 respectively. Okay, तो ये हमें तीन जो हैं नंबर्स दिए गए हैं पॉजिटिव इंटीजर, और उनके साथ साथ एक ऐसा common positive integer, largest positive integer आपको बताना है जो इन तीनों को डिवाइड करता हो और साथ साथ ये रिमाइंडर भी बचता हो 7, 11 एंड 15 रिस्पेक्टिवली। यानी 398 को डिवाइड करने पे 7 रिमाइंडर बचता है, 436 को से डिवाइड करने पे 11 और 542 से डिवाइड करने पे 15। तो हमने क्या किया कि अगर ये रिमाइंडर इसमें से बच रहे हैं, इट मीन्स कि इन रिमाइंडर्स को अगर हम यहाँ पे सब्ट्रैक्ट कर दें इन रिस्पेक्टिव नंबर्स में से, तो क्या होगा, जो नंबर बचेंगे वो पूरे पूरे डिवाइड हो जाएंगे। जैसे कि यहाँ पे बचा 391, यहाँ बचा 425 और यहाँ बचा 527। तो इट मीन्स कि ये तीनों नंबर कंप्लीटली डिवाइड होंगे उस पॉजिटिव इंटीजर से। अब यहाँ पे बात आ रही है लार्जेस्ट पॉजिटिव इंटीजर की, तो it means largest means again HCF, okay, highest common factor. तो हमने क्या किया, इन तीनों का एचसीएफ निकाल लिया, 391, 425 और 527 का। इन तीनों का हमने नॉर्मल प्राइम फैक्टराइजेशन से एचसीएफ निकाला है। देखिए तो क्लियरली 17 इनका एचसीएफ आ रहा है, तो 17 इज दैट पॉजिटिव इंटीजर जो इन तीनों को डिवाइड करता है और उसके बाद रिमाइंडर बचता है 7, 11 और 15। ओके, तो एक तो इस टाइप के क्वेश्चन आते हैं आपके। अब बढ़ते हैं दूसरी प्रॉब्लम की तरफ। हाँ जी, एक इस टाइप के क्वेश्चंस भी काफ़ी आपको देखने में मिलेंगे। ये भी हमारे यूक्लिड डिवीजन एल्गोरिथम से रिलेटेड है, बट थोड़ा इसमें कुछ कहानी कुछ और कही गई है। इसमें क्या किया गया है, देखिए क्वेश्चन पहले समझते हैं क्या है। If the HCF of these two numbers is expressible in the form this 210 multiply 5 minus 55 y, then find the value of y. अब हमें पता है कि जो हमारा एचसीएफ होता है दो नंबर्स का, वो हम कैसे निकालते हैं, हम यूक्लिड डिवीजन एल्गोरिथम का यूज़ करते हैं, उससे निकालते हैं। A is equal to B Q plus R. Okay, तो अब उसी फॉर्म के अंदर हमने यहाँ पे एचसीएफ निकालना स्टार्ट कर दिया इन दोनों नंबर का। कौन से दो नंबर है हमारे पास, 210 एंड 55।
इन दोनों का हमने एचसीएफ निकाला है उसी मेथड का यूज़ करके जो कि आप ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, समझ चुके हैं। तो फाइनल देखिए हमारा एचसीएफ जो आया वो फाइव आया। ओके, अब इस एचसीएफ का यूज़ करके हमें उसने कंडीशन दी है क्वेश्चन में कि HCF is expressible in the form two one zero multiply five minus fifty five y, यानी according to question HCF equal to this. तो अब एचसीएफ की वैल्यू ऑलरेडी फाइव आ चुकी है, वो हमने सब्सटीट्यूट कर दी है और इस इक्वेशन को सॉल्व करके आप y की वैल्यू निकाल सकते हैं। तो y हमारा यहाँ पर आ गया है नाइनटीन। तो this is the answer of this question. ठीक है, I hope आपको समझ में आ गई होगी ये प्रॉब्लम। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रॉब्लम की तरफ। हाँ जी, अब एक ये अलग तरीके क्वेश्चन है, ये आपको बहुत देखने के लिए मिलेगा बोर्ड के एग्जाम्स में और वैसे भी सैम्पल पेपर्स वगैरह में भी। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है related to this Euclid division algorithm, पर थोड़ा सा ट्रिकी है, थोड़ा ध्यान से समझना पड़ेगा इसमें क्या पूछा गया है, क्या बताया गया है। देखिए, find HCF of 65 and 117 and find a pair of integral values of m and n such that HCF equal to 65m plus 117n। ठीक है, अब यहाँ पे भी वही एचसीएफ सबसे पहले तो फाइंड आउट करना है, तो वो तो हमने यूक्लिड डिवीजन एल्गोरिथम लगा के फाइंड आउट कर लिया। हमारा क्या आया एचसीएफ 13। अब उस एचसीएफ का यूज़ करके हमने देखिए यहाँ पे कंडीशन रखी है according to question HCF equal to होना चाहिए sixty five m plus one one seven n। अब वहाँ पे एक नंबर मिसिंग था, यहाँ पे दो नंबर मिसिंग है, एम भी मिसिंग है, एन भी मिसिंग है, तो कैसे निकालेंगे हम? देखिए हमने यहाँ पे वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर दी thirteen equal to sixty five m plus one one seven n। अब हम जब दोबारा क्वेश्चन पे जाते हैं जहाँ पे मैंने ये फर्स्ट इक्वेशन मार्क कर रखी है, यहाँ पे देखिए यहाँ से अगर मैं इस थर्टीन की वैल्यू निकालना चाहूँ तो क्या आएगी, sixty five equals to fifty two multiply one, ये इधर आके माइनस हो जाएगा। देखिए यहाँ पे ये एज it is हमने लाइन यूज़ की है। अब इस 52 मल्टीप्लाई वन की वैल्यू यानी खाली 52 की वैल्यू जो है ये इससे ऊपर वाली इक्वेशन में से हमने निकाल ली, तो यहाँ से वैल्यू कैसे निकलेगी, one one seven minus sixty five multiply one, वो वैल्यू हमने यहाँ पे सब्सटीट्यूट कर दी है। अब जब आप इस ब्रैकेट को सिंप्लीफाई करेंगे तो क्या बनेगा, sixty five minus one one seven multiply one plus sixty five multiply one. अब ये जो दो सिक्सटी फाइव थे हमारे, इन्हें हमने एक साथ ले लिया और one one seven multiply minus one आपका अलग आ गया। तब दोबारा आप इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो देखिए two multiply sixty five plus one one seven multiply minus one, simplify करेंगे और यहाँ पे आकर हमारी इक्वेशन ये दोनों कंपेयर होंगी, जो हमारी ऑलरेडी क्वेश्चन में गिवन थी और जो हमारा सोल्यूशन की लास्ट लाइन आई है, thirteen equal to sixty five multiply two plus one one seven multiply minus one. Okay, तो कंपेयर करने पर m की वैल्यू टू और n की वैल्यू माइनस वन, तो ये हमारा सोल्यूशन हुआ इस क्वेश्चन का on comparing m equal to two and n equal to minus one. ठीक है, तो ये क्वेश्चन आप अच्छे से प्रैक्टिस कर लीजिएगा, ये आपका काफ़ी रिपीटेडली पूछा जाता है एग्जाम्स में। तो इसके बाद बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हाँ जी, एक ये वाले क्वेश्चन भी काफ़ी आपको रिपीटेडली देखने को मिलेगा।
Four bells toll together at nine A M they toll after seven eight eleven and twelve seconds respectively. एक बार जो चार बेल्स हैं वो नौ बजे के अराउंड टोल, यानी टोल करना मतलब बजना, जो रिंग करती हैं वो नौ बजे बजती हैं। उसके बाद एक साथ अब अगली बार जब नेक्स्ट टाइम जब वो बेल बजेंगी तो कैसे बजेगी, जो पहली बेल बजेगी वो सात सेकंड के बाद, दूसरी बेल आठ सेकंड के बाद, तीसरी बेल इलेवन और चौथी बेल ट्वेल्व सेकंड के बाद, ठीक है ना। ये तीन चार टाइम हमें दे रखे हैं। How many times will they toll together again in next three hours. अब अगले तीन घंटे में वो कितनी बार दोबारा बजेंगी, ठीक है ना, क्योंकि इतने इतने इंटरवल पे बज रही हैं तो यानी कि टोटल कितने टाइम्स बजेंगी। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, पहले तो हमने इसका टोटल टाइम निकालना है हमें, ये सेवन एट इलेवन और ट्वेल्व का। तो उसके लिए हमने क्या किया, इन चारों का एलसीएम निकाल लिया। एलसीएम आ गया आपका one eight four eight, okay. अब यानी कि ये टाइम किस में चल रहा है हमारा, सेकेंड्स में, ठीक है, सेकंड बोला है ना उसने, तो one eight four eight seconds total लगते हैं जब वो चारों बेल एक साथ बजती है after one eight four eight seconds, okay. अब नेक्स्ट थ्री आवर्स में कितने नंबर ऑफ टाइम्स वो दोबारा टोल करेंगी, तो उसके लिए थ्री आवर्स एक घंटे में आपके छत्तीस सौ सेकेंड होते हैं, तो थ्री आवर्स में कितने हुए, three multiply thirty six hundred and कितने सेकंड में वो बच चुकी है ऑलरेडी वन एट फोर एट, तो डिवाइड कर देंगे हम तो नंबर ऑफ टाइम्स आ जाएगा हमारे पास, that is five point eight four. तो अप्रॉक्स फाइव टाइम्स जो है वो दोबारा बेल बजेंगी एक साथ, ठीक है। तो ये आपका हो गया यहाँ पे ये वाला प्रॉब्लम। अब नेक्स्ट प्रॉब्लम की तरफ मूव करते हैं। ये लास्ट हमारा इसमें प्रॉब्लम है और ये थोड़ा अलग तरीके का क्वेश्चन है। ध्यान से अगर हम इसको देखेंगे तो है काफ़ी सिंपल, पर इसको थोड़ा सा आपको सिस्टम इसका समझना पड़ेगा। देखिए क्या बता रहा है ये, show that there is only one of the numbers n, n plus two and n plus four is divisible by three. यानी यहाँ पे इन्होंने हमें ये तीन नंबर दिए हैं, n, n plus two and n plus four. इन तीन नंबर में से सिर्फ एक ही नंबर है जो थ्री से डिविजिबल होगा, ठीक है, या तो एन या एन प्लस टू या एन प्लस फोर। तो इस केस में हम क्या करेंगे, हमने इसे केसेस में डिवाइड कर दिया। हमने इसके अंदर तीन केसेस लिए हैं। पहला केस यानी तीन केस कौन कौन से हैं, एक बार हम लेंगे एन इक्वल टू थ्री के, एक बार लेंगे n equal to three k plus one और एक बार थ्री के प्लस टू। तो पहला केस हमारा यहाँ पे है एन इक्वल टू थ्री के। तो अगर एन इक्वल टू थ्री के है तो एन डिविजिबल है थ्री से, क्योंकि थ्री के मल्टीपल में आ रहा है ये, ठीक है। अब दोनों तरफ हमने टू ऐड किया तो क्या बना, n plus two equal to three k plus two which is not divisible by three. अब दोबारा हमने दोनों में टू टू ऐड किया तो यहाँ तो एन प्लस फोर बना और यहाँ पे बना थ्री के प्लस फोर। तो उसको भी हमने अलग से सब्सटीट्यूट किया है, three multiply K plus one plus one तो वो भी अगेन डिविजिबल नहीं है थ्री से। तो इन तीन नंबर में से सिर्फ n equal to three, n जो था वो ही डिविजिबल था, ना एन प्लस टू था ना एन प्लस फोर था। सिमिलरली आ जाते हैं हम दूसरे केस की तरफ, जहाँ पे हमने n equal to three k plus one लिया है। अब थ्री के प्लस वन है तो ये थ्री से डिविजिबल नहीं है। जब दोनों तरफ टू टू ऐड किया हमने तो बना n plus two equal to three k plus one plus two, वो बना थ्री के प्लस थ्री, जो कि हम कॉमन ले सकते हैं थ्री के प्लस वन। तो यानी ये नंबर हमारा थ्री से डिविजिबल है। ओके, और लास्ट हमारा जो बनेगा वो है एन प्लस फोर। ओके, तो इस एन प्लस फोर में देखेंगे हम तो क्या होगा, देखिए हमने दोनों तरफ फिर से टू टू ऐड किया तो क्या बना थ्री के प्लस फाइव और इधर बना एन प्लस फोर, तो यहाँ पे भी ये इससे डिविजिबल नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पे इन तीन नंबर में से भी एक ही नंबर था जो हमारा थ्री से डिविजिबल था। अब बचा हमारा last case three k plus two where n is not divisible by three. अब दोबारा प्लस टू दोनों तरफ करेंगे तो बना थ्री के प्लस फाइनल, देखिए three k plus one plus one, ये भी डिविजिबल नहीं है। और फिर दोबारा जब हमने टू टू ऐड किया तो बना थ्री के प्लस सिक्स, जो कि जिसमें से हम थ्री कॉमन ले सकते हैं, इट मीन्स ये डिविजिबल है। तो तीनों केसेस में एक एक नंबर ही था एन, एन प्लस टू या एन प्लस फोर, जो कि थ्री से डिविजिबल था। यही हमें प्रूव करना था, ये हमने प्रूव कर दिया। ओके, तो इसके बाद आगे हमारा ये चैप्टर जो है पूरा कवर हो चुका है, जिसमें हमने अलग-अलग टाइप, सारे कंसेप्ट, सारी सब चीज़ें कवर कर ली हैं। ठीक है, तो आपका रेफरेंस जो हमने लिया है इसमें NCERT से ही लिया है, उसके अलावा एक बुक है टुगेदर विद मैथमेटिक्स, वहाँ से भी कुछ रेफरेंस लिए गए हैं, तो वो भी आप चेकआउट कर सकते हैं प्रैक्टिस के लिए। और अब इसके बाद मूव ऑन करेंगे हम नेक्स्ट चैप्टर पे, नेक्स्ट वीडियोज़ में। तो बने रहिए हमारे साथ, Success Classes को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जल्दी जल्दी आपका सब कंसेप्ट्स और सारे टॉपिक्स क्लियर होते रहें और हमारे साथ जुड़े रहें। Thank you so much for watching, take care.